हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Saurabh sir mathematics में। यहाँ पर बात करने हैं वाले हैं SSC GD constable exam 2022-23 का, जो कि आपका 10 तारीख से स्टार्ट होने वाला है। और यहाँ पर सामान्य हिंदी के जो भी क्वेश्चंस आते हैं उन पर चर्चा करने वाले हैं। और यहाँ ये हमारा सात नंबर सेशन है, इससे पहले छः सेशंस करा चुके हैं। आप जाके हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर आप उसको देख सकते हैं। और यहाँ पर 1000 क्वेश्चंस का सुपर फास्ट रिवीजन कराया जा रहा है। एक सेशन में 50 क्वेश्चंस लिए जाते हैं दोस्तों, और वह फटाफट अंदाज में उन्हें कवर किया जाता है। इसी तरह के जो क्वेश्चन इसमें हैं वही क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम में आते हैं एसएससी जीडी के एग्जाम में। यदि एसएससी जीडी के अतिरिक्त आप KVS, super TET, railway, NTPC, UP police, UPSI आदि एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, साथ ही बीएड एंट्रेंस एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, तो यह सेशन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो सेशन को पूरा देखें, स्किप ना करें। अगर सेशन अच्छा लगता है तो लाइक करें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे कि आने वाले और सेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप अपनी तैयारी को अच्छे से कर सकें। एक बजे का टाइम इस सेशन का निर्धारित किया गया है और एक बजे ही यह सेशन आपका आता है। दूसरा आपको बता दें कि शाम को सात बजे जो आपका होता है, वह शाम को सात बजे का जो सेशन है आपका, वह जीएस का सेशन है। जीएस का, जिसमें कि 25 क्वेश्चंस को कवर किया जाता है। पर डे वह सेशन आता है और जिस उससे रिलेटेड जो भी फैक्ट होते हैं उनको भी उसमें कवर किया जाता है। तो चलते हैं यहाँ पर क्वेश्चंस की तरफ, देखते हैं क्वेश्चन किस तरह के आते हैं। क्वेश्चन है आपका पहला, ईश्वर तुम्हें सफलता प्रदान करे। क्वेश्चन है, ईश्वर तुम्हें सफलता प्रदान करे, यह वाक्य है तो कैसा वाक्य है? इच्छावाचक है, संकेतवाचक है, विधानवाचक है या विस्मयवाचक है? फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे, जो भी होगा दोस्तों इसका आंसर। आंसर करने का आपका तरीका वही है, फर्स्ट क्वेश्चन है तो फर्स्ट लगा के डैश लगाएंगे, पहला सही है तो पहला, दूसरा सही है तो दूसरा, तीसरा सही है तो तीसरा और चौथा सही है तो चौथा। इस तरह से इसके आंसर आप कमेंट करेंगे और कमेंट करने के बाद में अपना देखेंगे कि आप कितना सही कर पा रहे हो और कितना गलत। इसी से आपकी तैयारी का अंदाज़ा भी लग जाएगा। इसको मॉक टेस्ट के अंतर्गत रखा गया है, जिससे कि आपके जो क्वेश्चंस होते हैं वह आप क्लियर कर पाओ। तो यहाँ पर आपको कम समय मिलेगा क्योंकि यह सुपर फास्ट रिवीजन है। एक हज़ार क्वेश्चंस को कंप्लीट कराना है। ट्वेंटी सेशन होंगे हमारे टोटल, और ये हमारा कौन सा सेशन है, सातवां सेशन आप देख रहे हैं। तीस से पैंतीस मिनट का इसमें टाइम रहता है हमारा। फिफ्टी क्वेश्चंस को कवर किया जाता है, ये आपको याद है। और डेली ये सेशन आता है संडे को छोड़कर। तो फटाफट से इसका आंसर बताएंगे दोस्तों, क्या हो जाएगा कि ईश्वर तुम्हें सफलता प्रदान करे, यह वाक्य है, इच्छावाचक है, संकेतवाचक है, विधानवाचक है या विस्मयवाचक है। फटाफट से इसका आंसर कमेंट कीजिए दोस्तों, क्या हो जाएगा। तो इसका जो आंसर है इच्छावाचक है। ये हमारी इच्छा है कि ईश्वर तुम्हें सफलता प्रदान करे, और मैं भी ये चाहता हूँ कि आपको सफलता मिल जाए, आपके एग्जाम में आपका नंबर आ जाए और आप एक सीट ले लो, आपकी नौकरी लग जाए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, एक राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। मेरा छोटा भाई मेरा छोटा भाई प्रशांत धार्मिक पुस्तकें अधिक पढ़ता है। इस वाक्य में विधेय का विस्तार है, तो विधेय कौन सा है इस वाक्य में आपको बताना है। क्वेश्चन अभी एक ऑप्शन इसका दबा हुआ है, यहाँ पर आते हैं। तो यह कह रहा है कि मेरा छोटा भाई प्रशांत धार्मिक पुस्तकें अधिक पढ़ता है, इसमें विधेय का विस्तार कौन सा है? ऑप्शन एक दे रखा है छोटा भाई, दूसरा है मेरा भाई प्रशांत, तीसरा है धार्मिक पुस्तकें अधिक, चौथा है पढ़ता है। आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि मेरा भाई धार्मिक पुस्तकें अधिक पढ़ता है, तो इसमें जो विधेय है, विधेय क्या है आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा धार्मिक पुस्तकें अधिक। धार्मिक पुस्तकें अधिक पढ़ता है, कौन पढ़ता है? मेरा भाई पढ़ता है। तो विधेय का काम कौन कर रहा है यहाँ पर? धार्मिक पुस्तकें कर रही हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन है, संरचना के आधार पर किए गए वाक्य के वर्गीकरण में निम्न इनमें से कौन सा प्रकार नहीं है? जो वाक्य होते हैं उनमें कौन सा प्रकार नहीं है? जो संरचना के आधार पर वाक्यों का वर्गीकरण जो किया जाता है उसके आधार पर कितने तरह के वाक्य होते हैं ये आपको यहाँ पर चूज करना है और उसके अतिरिक्त जो बचता है वही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन एक है सरल वाक्य, दूसरा है ज्ञान आज्ञार्थक वाक्य, तीसरा है मिश्र वाक्य, चौथा है संयुक्त वाक्य। फटाफट से अपना आंसर इसमें कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या इसका आंसर हो जाएगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, फटाफट से इसका आंसर बताइए कि देखो संयुक्त वाक्य होता है, राइट है, सरल वाक्य होता है, ये भी सही है, और मिश्र वाक्य भी होता है, ये भी सही है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा आज्ञार्थक वाक्य। क्या हो जाएगा? आज्ञार्थक वाक्य आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन दो एकदम से हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आता है, चाहे तो इस कलम से, चाहे तो इस कलम से मेरी पूरी कहानी लिख लो। इस वाक्य में कलम किस कारक से, कारक में है? का चाहे तो इस कलम से मेरी पूरी कहानी लिख लो। तो एक ऑप्शंस दे रखे हैं, कर्म कारक, दूसरा है अपादान कारक, तीसरा है करण कारक, चौथा है संप्रदान कारक। राइट आंसर दोस्तों इसका बताएंगे क्या हो जाएगा कि कलम से, कर्ता ने कर्म को करण से, तो यहाँ पर कलम से आ रहा है, चाहे तो इस, इस कलम से मेरी कहानी लिख लो। तो क्या क्या आंसर हो जाएगा? कर्ता ने, कर्ता है नहीं है, कर्म को, को इसमें आ जाएगा। अपादान से अलग होना होता है, क्या होता है? अलग होना, अलग होने के संबंध में अपादान का प्रयोग किया जाता है। और कर्ण से होता है, क्या होता है? कर्ण से, संप्रदान को के लिए होता है, राइट, ये आपको याद होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन थ्री, कलम से पूरी कहानी लिख लो। राइट आंसर क्वेश्चन नंबर फोर का थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन आता है, मैं उस लड़की से मिला था, मैं उस लड़की से मिला था जिसकी किताब खो गई थी। यह वाक्य कैसा वाक्य है? सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, कर्त वाक्य, कर्तवाच्य वाक्य या मिश्र वाक्य? फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या इसका आंसर हो जाएगा कि मैं उस लड़की से मिला था जिसकी किताब खो गई थी। तो यह वाक्य कैसा वाक्य है, जल्दी से इसका आंसर बताएंगे। तो दोस्तों यह मिश्र वाक्य है। कैसा वाक्य है? मिश्र वाक्य है, मिक्स्ड वाक्य है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन फोर एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स क्वेश्चन लग चुका है, आपका जीवन मंगलमय हो, यह वाक्य किस प्रकार का है? फटाफट से इसका आंसर बताएंगे दोस्तों कि संदेहवाचक है, विधानवाचक है, इच्छावाचक है या संकेतवाचक है। राइट आंसर इसका कमेंट करेंगे जल्दी फटाफट से। कमेंट करने का आपको मैं तरीका बता चुका हूँ। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, सिक्स का वन सही है तो वन, टू सही है तो टू, थ्री सही है तो थ्री और फोर सही है तो फोर। इस तरह से आप इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों जल्दी से फटाफट। क्या इसका आंसर हो जाएगा कि आपका जीवन मंगलमय हो, यह वाक्य किस प्रकार का है? तो यह वाक्य जो है आपका इच्छावाचक वाक्य है। कैसा वाक्य है? इच्छावाचक वाक्य है। ऑप्शन थ्री एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन लग चुका है आपका, यहाँ पर बोल रहा है मेरा भाई निशांत जासूसी पुस्तकें अधिक पढ़ता है। क्या पढ़ता है? जासूसी पुस्तकें अधिक पढ़ता है। इस वाक्य में वाक्य में उद्देश्य का विस्तार है, तो उद्देश्य का विस्तार कहाँ पर किया गया है? ऑप्शन एक है निशांत, ऑप्शन दो है मेरा बड़ा भाई, ऑप्शन तीसरा है जासूसी, ऑप्शन चौथा है पुस्तकें। फटाफट से इसका आंसर कमेंट कीजिए दोस्तों। ये ऐसे ही क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और इन क्वेश्चंस पे ही यदि आप नंबर गेन कर लेते हैं तो सिलेक्शन आपका बिल्कुल पक्का हो जाता है, ये समझ लीजिए। तो यहाँ पर बात की गई है मेरा भाई निशांत जासूसी पुस्तकें अधिक पढ़ता है, इस वाक्य में उद्देश्य वाक्य का विस्तार कीजिए। तो उद्देश्य विस्तार कौन सा है? तो यहाँ पर मेरा बड़ा भाई है। कौन है? मेरा बड़ा भाई। राइट आंसर आपका ये हो जाएगा, मेरा बड़ा भाई, यानी मेरा भाई, यहाँ बड़ा को हटा दीजिए तो मेरा भाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मेरा भाई, क्योंकि इसमें मेरा भाई दिया है, मेरा बड़ा भाई नहीं दिया है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन दूसरा हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट लग चुका है आपका। क्वेश्चन है मैंने एक फूल देखा जो खिल रहा था, उपर्युक्त वाक्य में रेखांकित वाक्य क्या है? तो रेखांकित वाक्य क्या है? विशेषण है, विशेषण उपवाक्य है, संज्ञा उपवाक्य है, क्रिया विशेषण उपवाक्य है या कोई नहीं है। फटाफट से दोस्तों इसका आंसर कमेंट करेंगे, क्या आंसर हो जाएगा इसका? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए दोस्तों, इसका क्या आंसर हो जाएगा कि मैंने एक फूल देखा जो खिल रहा था, उपर्युक्त वाक्य में रेखांकित वाक्य कौन सा? रेखांकित वाक्य है कौन सा है? विशेषण उपवाक्य, संज्ञा उपवाक्य, क्रिया विशेषण उपवाक्य या कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों विशेषण उपवाक्य राइट आंसर हो जाएगा कि खिल रहा था, तो खिल रहा था तो विशेषता बता रहा है, किसकी बता रहा है? फूल की बता रहा है, तो राइट आंसर यहाँ पर आपका एक हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन है आप जानते हैं कि ईमानदारी एक अच्छा गुण है। क्या है? ईमानदारी एक अच्छा गुण है। उपर्युक्त वाक्य में रेखांकित वाक्य कैसा है? तो यहाँ पर बात करते हैं ऑप्शन की। ऑप्शन दे रखे हैं विशेषण उपवाक्य है, संज्ञा उपवाक्य है, क्रिया उपवाक्य, क्रिया विशेषण है या इनमें से कोई नहीं है। फटाफट इसका आंसर कमेंट करेंगे, क्या हो जाएगा दोस्तों कि ईमानदारी एक अच्छा गुण है। आप जानते हैं कि ईमानदारी एक अच्छा गुण है, तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो संज्ञा उपवाक्य क्या है? संज्ञा उपवाक्य है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन दो एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है जहां जहां वह गया उसका सम्मान हुआ, जहां जहां वह गया उसका सम्मान हुआ, उपवाक्य में रेखांकित वाक्य आपको बताना है। तो संज्ञा उपवाक्य है, विशेषण उपवाक्य है, या क्रिया विशेषण है या कोई नहीं। फटाफट इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या हो जाएगा। जहां जहां वह गया उसका सम्मान हुआ, उपयुक्त रेखांकित वाक्य में कौन सा उपवाक्य है? संज्ञा, विशेषण, क्रिया विशेषण या कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है क्रिया विशेषण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्रिया विशेषण हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन थ्री आपका हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर क्या कह रहा है। इनमें से कौन सी जातिवाचक संज्ञा है, संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाया गया है? जो जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाया गया है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन एक है अपनापन, दूसरा बुढ़ापा, तीसरा सजावट, चौथा कठोरता। राइट आंसर दोस्तों बताइए फटाफट से कमेंट करके जल्दी से। देखो जितनी जल्दी आप कमेंट कर देते हो उतनी जल्दी ही मैं यह क्वेश्चन को आगे लेके चलता हूँ, क्योंकि ये फटाफट अंदाज में इस सीरीज को कवर किया जा रहा है। इसमें एक हज़ार क्वेश्चन को कवर किया जा रहा है। यदि मैं इसमें ज़्यादा टाइम लूँगा तो आपका भी टाइम खराब होगा। तो आप जल्दी से जल्दी कमेंट करें और कमेंट करने के बाद में फटाफट से आगे वाले क्वेश्चन पे हम पहुंचते हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर कि जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाया गया है, कौन सा बनाया गया है दोस्तों? तो बुढ़ापा बनाया गया है। क्या है? बुढ़ापा। बूढ़ा से क्या बनता है? बुढ़ापा। बूढ़ा हो गया आपका जातिवाचक संज्ञा और बुढ़ापा हो गया आपका भाववाचक संज्ञा। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन देखिए यहाँ पर बारह नंबर क्वेश्चन है। इसमें इनमें से कौन सी शब्द समूहवाचक संज्ञा है? तो जो समूहवाचक संज्ञा है वो कौन सी है? मिठास है, सोना है, सभा है या इनमें से कोई नहीं है। फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या हो जाएगा। देखो ये द्रव्यवाचक संज्ञा हो जाएगी, ये आपकी भाववाचक संज्ञा हो जाएगी यहाँ पर। और यहाँ इनमें से कोई नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। यहाँ पर जो सभा है, सभा में कितने लोग एकत्रित होते हैं, किसी की भी सभा हो उसमें जनप्रतिनिधियों का महत्वपूर्ण स्थान रहता है। और दूसरा दोस्तों ये है कि वहाँ पर समूह होता है। क्या होता है? समूह होता है। तो यहाँ पर ये करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, जो कि समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण आपका हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो फटाफट बताएंगे कौन सा शब्द है जो पुल्लिंग है। अदालत है, मिठास है या एक दो दोनों है या इनमें से कोई नहीं है। जल्दी बताएंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। अदालत पुल्लिंग है या फिर गिलास पुल्लिंग है या दोनों पुल्लिंग है, इनमें से कोई नहीं। फटाफट से इसका आंसर कमेंट कीजिए दोस्तों। तो यहाँ पर अदालत, अदालत आपका हो जाएगा स्त्रीलिंग और गिलास हो जाएगा आपका पुल्लिंग। राइट आंसर आपका हो जाएगा। अदालत को बोलते हैं कोर्ट, कोर्ट को ये बोलते हैं कोर्ट खुली है कि नहीं खुली है, तो कोर्ट खुली है यानी कि ये आपका स्त्रीलिंग हो जाएगा। और गिलास आपका गिलास भरा हुआ है, क्या है? गिलास भरा हुआ है या गिलास खाली है। तो ये आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में आपको वाक्य प्रयोग करके देखना है कि आपका सही क्या बनता है, उसी हिसाब से आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर चूज करना है दोस्तों। यहाँ पर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर कैसा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? राइट आंसर आपको बताना है। राम पत्र लिखता है, मैं बालक को जगवाता हूँ, मदन गोपाल को हंसा रहा है, गेहूं पिस रहा है। फटाफट से इसका आंसर कमेंट कीजिए दोस्तों। जो अकर्मक क्रिया है जिसमें कर्म प्रधान नहीं है, क्या है दोस्तों? अकर्मक क्रिया है? जल्दी से इसका आंसर बताएंगे। तो राम पत्र लिख रहा है, काम कर रहा है, ये सकर्मक क्रिया हो जाएगी। मैं बालक को जगवाता हूँ यानी मैं भी काम कर रहा हूँ, ये भी सकर्मक क्रिया हो जाएगी। मदन गोपाल को हंसा रहा है यानी मदन गोपाल को हंसा रहा है तो वो भी काम कर रहा है, ये क्रिया हो जाएगी। गेहूं पिस रहा है तो गेहूं को क्या हो रहा है, वो पिस रहा है, तो ये अकर्मक क्रिया हो गई, इसमें इंसान इन्वॉल्व नहीं है। गेहूं पिस रहा है, अपने आप पिस रहा है दोस्तों, तो इसमें क्या है, अकर्मक क्रिया पूछिए तो यहाँ पर ऑप्शन चौथा राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन देख लेते हैं। अब अगला क्या आता है, प्राण प्रिया। प्राण प्रिया का सही समानार्थी शब्द बताइए। तो आपको बताना है जो प्राण प्रिया का सही समानार्थी शब्द है वो कौन सा है। सहचरी है, संगिनी है, अर्धांगिनी है, प्रेमिका है। राइट आंसर इसका कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या हो जाएगा। सहचरी प्राण प्रिया किसको कहते हैं, सहचरी को, संगिनी को, अर्धांगिनी को या प्रेमिका को। राइट आंसर फटाफट से कमेंट कीजिए, जल्दी से कमेंट कीजिए। ये भी, इसके भी समानार्थी समझ लीजिए क्योंकि ये तो बाकी आगे तक बहुत काम आने वाला है। तो यहाँ पे इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अर्धांगिनी है। क्या हो जाएगा दोस्तों, अर्धांगिनी। अर्धांगिनी को ही प्राणप्रिया कहा जाता है, समानार्थी एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, उसने कहा कि मैं घर जाऊँगा। क्या कहा कि मैं घर जाऊंगा, तो यहाँ पर क्या है वो, उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा वाक्य है। कैसा वाक्य है, प्रश्नवाचक वाक्य है, सरल वाक्य है या संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य है। फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या हो जाएगा। उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा। किसने कहा, उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा, तो प्रश्नवाचक यहाँ पर नहीं है क्योंकि ऐसा प्रश्नवाचक शब्द का कोई भी प्रयोग नहीं हुआ है, सरल वाक्य नहीं है। मैं घर जाऊंगा होता तो केवल सरल वाक्य हो जाता। संयुक्त वाक्य यहाँ पर नहीं है और मिश्र वाक्य यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये राइट आंसर आपका ऑप्शन फोर एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन आता है, अरे उसने तो कमाल कर दिया वाक्य है, तो कैसा वाक्य है, अरे उसने तो कमाल कर दिया, तो यहाँ कैसा वाक्य है ये आपको बताना है। प्रश्नवाचक है, विस्मय बोधक है, इच्छावाचक है या निषेधवाचक है। फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों, जल्दी से जल्दी आंसर कमेंट किया कर रहे हैं। यहाँ पे सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, सेवनटीन का फर्स्ट है तो फर्स्ट, सेकंड है तो सेकंड, थर्ड है तो थर्ड, फोर्थ है तो फोर्थ। यदि आप इस तरह से नहीं कर पाते हो तो सेवनटीन का ए बी सी डी इस तरह से भी आप आंसर कमेंट कर सकते हैं, यहाँ पर देख लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। यदि किसी आंसर का आपको जो क्वेश्चन का आंसर अगर वो आपको गलत लग रहा है तो आप कमेंट करके दीजिए, अगर वह गलत होगा तो उस पर विचार किया जाएगा और अगले सेशन में उसको क्या किया जाएगा, सम्मिलित किया जाएगा दोस्तों, आप तक उसको पहुंचाया जाएगा, उसका करेक्ट आंसर क्या है, उससे रिलेटेड फैक्ट क्या है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर की। तो यहाँ पर यह विस्मय बोधक वाक्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, विस्मय बोधक वाक्य हो जाएगा, क्योंकि देखो यहाँ पर आपको देखना क्या है, इस वाक्य में देखना क्या है कि विस्मय बोधक चिन्ह लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है दोस्तों, विस्मय बोधक चिन्ह जो लगा हुआ है उसके हिसाब से यह विस्मय बोधक वाक्य हो जाएगा। अरे उसने तो कमाल कर दिया, अरे उसने तो कमाल कर दिया, तो यह विस्मय बोधक वाक्य हो गया। प्रश्नवाचक वाक्य है नहीं है, इच्छावाचक वाक्य है नहीं, निषेधवाचक वाक्य है नहीं है, तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन दूसरा एकदम से राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन देखते हैं अगला एट्टी नंबर क्वेश्चन है। यहाँ पर राम घर गया, उसने माँ को देखा।
का संयुक्त वाक्य बनेगा। तो राम घर गया उसने माँ को देखा, तो इसका संयुक्त वाक्य क्या बनेगा आपको बताना है। राम घर गया और उसने माँ को देखा। दूसरा है राम ने घर जाकर माँ को देखा। तीसरा है राम घर गया अतः उसने माँ को देखा और इनमें से कोई नहीं है। तो फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या इसका आंसर हो जाएगा। देखिए संयुक्त वाक्य बनाना है, इसको क्या बनाना है, संयुक्त वाक्य बनाना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक एकदम राइट आंसर हो जाएगा कि राम घर गया और उसने माँ को देखा। तो राम जो घर गया फिर उसके बाद क्या हुआ, उसने माँ को देखा। तो राम घर गया और उसने माँ को देखा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 19 है। देखते हैं यहाँ पर, वह कौन सा व्यक्ति है जिसने जवाहरलाल नेहरू का नाम न सुना हो। वाक्य कैसा है, कैसा वाक्य आपको बताना है। संयुक्त वाक्य है, सरल वाक्य है, मिश्र वाक्य और इनमें से कोई नहीं है। फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों कि वह कौन सा व्यक्ति है जिसने जवाहरलाल नेहरू का नाम न सुना हो। वाक्य है, जल्दी से इसका आंसर बताएंगे। तो इसका जो आंसर हो जाएगा मिश्र वाक्य हो जाएगा। इसमें मिश्र वाक्य है, ये कैसा वाक्य है दोस्तों, मिश्र वाक्य। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। फटाफट अंदाज में सीरीज चल रही है दोस्तों, इसीलिए इसमें थोड़ा सा भी टाइम इधर से उधर नहीं करना है, अपने क्वेश्चंस को कंप्लीट करना है, क्योंकि दस तारीख से एग्जाम आने वाला है, एक दो दिन का हमारे पास टाइम बचा है इस वजह से। तो यहाँ पर चलते हैं, इसमें अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। वाक्य के घटक होते हैं, तो वाक्य के कौन-कौन से घटक होते हैं आपको बताना है। कर्ता और क्रिया घटक होते हैं, उद्देश्य और विधेय घटक होते हैं, कर्म और क्रिया घटक होते हैं, कर्म और विशेषण घटक होते हैं। राइट आंसर दोस्तों बताइए इसका क्या आंसर राइट हो जाएगा। फटाफट से इसका कमेंट करके आंसर आप बताएंगे तो क्या हो जाएगा कि वाक्य के घटक होते हैं तो कौन-कौन से होते हैं, उद्देश्य और विधेय, ये दोनों घटक होते हैं। क्या होते हैं, उद्देश्य और विधेय जो होते हैं वह घटक होते हैं। किसके होते हैं दोस्तों, वाक्य के घटक होते हैं, ये आपको याद रखना है। और ये कर्ता और क्रिया से तो वाक्य मिलकर बनता है, कर्म और क्रिया से भी वाक्य मिलकर बनता है, कर्म और विशेषण से भी, लेकिन उद्देश्य और विधेय का होना भी वाक्य के घटक होता है, ये आपको याद रखना है दोस्तों। फटाफट से आंसर कमेंट कीजिए करें, और आंसर अगर आ रहा है आप पर तो बिल्कुल कमेंट करें, ये ना देखें। यदि आप मैं आंसर बता भी देता हूँ और आप कमेंट कर रहे हो तो आप ज़रूर किया करें, क्योंकि कमेंट करने से आपका क्या होता है कि मोटिवेशन मिलता है कि हाँ हमारा ये आंसर करेक्ट था और हम इस पर श्योर हैं। श्योर होने के बाद ही आप आंसर कमेंट करेंगे, इससे पहले आप आंसर अगर कमेंट नहीं करते हैं तो समझ लीजिए कि आप संदेह में हैं, और संदेह में रहेंगे तो आंसर आप कमेंट नहीं करेंगे। और आप अगर अपना उसको बेटर करना चाहते हैं आंसर कमेंट को तो आप ज़रूर आंसर कमेंट कीजिए। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस वर्ग में सभी शब्द पर्याय नहीं है? तो कौन-कौन से शब्द पर्याय नहीं है? अचल नगगिरी है, दूसरा है सुरदेव अमर है, तीसरा है तरंगिणी तटनी सरिता, चौथा है असी कृपाण छुरिका। फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या इसका आंसर हो जाएगा, जल्दी से इसका आंसर बताएंगे कि किस वर्ग में सभी शब्द पर्याय नहीं है। तो सभी शब्द पर्याय नहीं है, कौन से में सभी शब्द पर्याय नहीं है ये आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है असी कृपाण और छुरिका, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अचल नगगिरी ये इसका राइट आंसर है, क्योंकि तीनों इसमें क्या है दोस्तों, पर्याय है। सुरदेव अमर ये भी पर्याय है, तरंगिणी तटनी और सरिता ये भी पर्याय हैं। तो यार राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, असी कृपाण और छुरिका।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आता है 22, निम्नलिखित में से आकाश का पर्यायवाची शब्द है। तो आकाश का व्योम, विलोम और विस्तार और विपिन। फटाफट से आप आंसर कमेंट करेंगे। जो पर्यायवाची शब्द पूछा है, यदि आपको इस आकाश का पर्यायवाची शब्द याद है तो फटाफट से आंसर कमेंट कर दीजिए दोस्तों कि क्या है आकाश का पर्यायवाची है। तो व्योम, विलोम, विस्तार, विपिन। फटाफट से आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों। तो आकाश के पर्यायवाची तो काफ़ी होते हैं, नभ, गगन, अंबर, तीन तो मैंने ही बता दी, और व्योम इसका राइट आंसर हो जाएगा। नभ, गगन, अंबर, व्योम, ये आपका राइट आंसर हो गया। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन एक हो जाएगा। फटाफट से आंसर कमेंट किया करें दोस्तों। यहाँ पर करेक्ट आंसर देखते हैं इसका क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 23 आ चुका है। बामा, लल, ललना, कामिनी, रमणी, ये सब किस शब्द के पर्यायवाची हैं? वामा, ललना, कामिनी और रमणी। फटाफट से आंसर कमेंट करेंगे। वसुधा है, नारी है, मंदाकिनी है और सरिता है। जल्दी से इसका आंसर कमेंट करें दोस्तों। 23 नंबर क्वेश्चन है। तो यह वामा, ललमा, कामिनी, ललना, कामिनी और रमणी यह नारी के पर्यायवाची हैं। किसके पर्यायवाची हैं? नारी के पर्यायवाची हैं। तो इस ऑप्शन दूसरा राइट आंसर हो जाएगा। ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? नारी के, यानी स्त्री के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन आता है उपत्यका शब्द का उपयुक्त वाक्यांश है। तो उपत्यका जो शब्द है उसका उपयुक्त वाक्यांश है। ये काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है दोस्तों, ये बहुत बार एग्जाम में आया है, इसीलिए इसको मैंने यहाँ पर रखा है और इसको मैं रिपीट भी कराता हूँ क्योंकि आप अगर भूल जाओ तो इसको याद रखो। तो उपत्यका शब्द का जो उपयुक्त वाक्यांश है वो कौन सा है? पर्वत के ऊपर की भूमि, पर्वत की छाया, पर्वत के नीचे की भूमि, नृत्य की एक विद्या। फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे, क्या इसका आंसर हो जाएगा। जल्दी से जल्दी आप आंसर कमेंट किया करें। जो उपत्यका शब्द का उपयुक्त वाक्यांश है वो क्या है? पर्वत के ऊपर की भूमि, पर्वत की छाया, पर्वत के नीचे की भूमि और नृत्य की एक विद्या। राइट आंसर इसका दोस्तों हो जाएगा पर्वत के नीचे की जो भूमि होती है, पर्वत के नीचे की जो भूमि होती है वह उपत्यका कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? उपत्यका कहलाती है। राइट आंसर आपका ऑप्शन थ्री एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आता है जीने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? जीने की जो इच्छा रखता है उसके लिए उपयुक्त शब्द कौन सा होता है? तो विश्वासी, सर्वज्ञ, जिज्ञासु और वाचाल। राइट आंसर इसका कमेंट करेंगे दोस्तों। फटाफट से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। जो जीने की इच्छा रखने वाला होता है उसके लिए कौन सा शब्द यूज किया जाता है? विश्वासी, सर्वज्ञ, जिज्ञासु और वाचाल। दोस्तों सात बजे का टाइम आप याद रखें, सात बजे आपको टेस्ट सीरीज जो मिलती है, मॉक टेस्ट मिलते हैं, 25 क्वेश्चंस को जीएस से रिलेटेड आपके कराया जाता है। यदि आप एसएससी जीडी के अतिरिक्त और भी एग्जाम की और तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि यूपी पुलिस का एग्जाम होने वाला है और उसमें सॉरी वैकेंसी आने वाली है और लगभग तिरपन हज़ार वैकेंसियाँ यूपी पुलिस में आने वाली हैं। ये तिरपन शायद पैंतीस हज़ार वैकेंसियाँ आने वाली हैं, तो उसका भी आप ध्यान रखें क्योंकि यूपी पुलिस में जो है शासनादेश जारी होने वाला है कुछ ही समय में। तो यहाँ पर उसकी भी तैयारी कराई जाएगी। तो आप बने रहें हमारे साथ। अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक ज़रूर करें। जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहा जाता है दोस्तों? फटाफट से आंसर आपने कमेंट कर दिया होगा। तो जिज्ञासु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जिज्ञासु। जिज्ञासु एकदम से राइट आंसर हो जाएगा आपका। जिज्ञासु किसको कहा जाता है? जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहा जाता है? जिज्ञासु। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जिसने इंद्रियों को बस में कर लिया हो, जिसने इंद्रियों को बस में कर लिया हो उसे कहते हैं सन्यासी, जितेंद्रिय, साधु और इंद्रजीत। इंद्रियों को जीत लिया हो या इंद्रियों को बस में कर लिया हो, ये आपको बताना है। कौन सा है? इंद्रियों को बस में कर लिया हो के बारे में पूछा गया है यहाँ पर। इंद्रियों को बस में कर लिया हो तो कौन होता है? सन्यासी होता है, जितेंद्रिय होता है, साधु होता है या इंद्रजीत होता है। फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन टू हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन दो एकदम से राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर जितेंद्रिय किसको कहते हैं? इंद्रियों को बस में करने वाले को जितेंद्रिय कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, जिसे जाना न जा सके वाक्य वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा है? अजानत, अगम्य, अज्ञेय, अशक्त। फटाफट आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों। इसका क्या आंसर हो जाएगा? जिसे जाना न जा सके वाक्य के लिए एक शब्द आपको बताना है। जिसे जाना न जा सके उस वाक्य के लिए आपको एक शब्द बताना है। तो कौन सा है? अजानत है, अगम्य है, अज्ञेय है और अशक्त है। फटाफट आंसर कमेंट करें दोस्तों। तो इसको अज्ञेय कहा जाता है, अज्ञेय कहा जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। एक क्वेश्चन दोस्तों और आता है, वो मैं इसमें आपने बोलने से ऐड कर रहा हूँ कि जो अज्ञेय किसको कहा जाता है, अज्ञेय का पूरा नाम क्या है? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है। क्या है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन का जो उपनाम है उसे अज्ञेय के नाम से जाना जाता है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, ऊपर की ओर जाने वाला, ऊपर की ओर जाने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको बताना है। तो ऊर्ध्वगामी, ऊपर ऊपरगत, आत्मा और मृत व्यक्ति। ऊपर की ओर जाने वाला है तो फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों। इसमें ये नहीं सोचेंगे कि ऊपर जा रहा है तो ऊपर चले गए तो यानी कि मृत व्यक्ति हो गया, ये आपको एक भ्रम में डालने वाला है। तो यहाँ पर जो उस व्यक्ति की बात नहीं की है जो कि अंतिम क्षणों के बाद में वो ऊपर चला जाता है, उसकी बात ना करके यहाँ पर ये वाक्य की बात की गई है कि ऊपर की ओर जाने वाला वाक्यांश के लिए जो शब्द है वो कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऊर्ध्वगामी हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऊर्ध्वगामी। और नीचे की ओर जाने वाले को क्या कहते हैं? अधोगामी कहते हैं। ये आपको याद रखना है, दोनों मैंने आपको बता दिए हैं। राइट आंसर ऑप्शन एक हो जाएगा ट्वेंटी एट का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन आता है, किस क्रमांक का शब्द स्वर्ग का पर्यायवाची नहीं है? तो स्वर्ग का पर्यायवाची कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो कौन से क्रम वाला शब्द है जो स्वर्ग का पर्यायवाची नहीं है? ऑप्शन ए घुलोक, ऑप्शन दूसरा है धुलोक हो गया, ऑप्शन दूसरा है नाक, तीसरा विभावरी, चौथा सुरलोक। राइट आंसर इसका कमेंट करेंगे दोस्तों। जो पर्यायवाची स्वर्ग का पर्यायवाची नहीं है तो कौन सा है? तो विभावरी जो है वह स्वर्ग का पर्यायवाची नहीं है, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन तीसरा एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा शब्द पर्यायवाची नहीं है स्वर्ग का? विभावरी। बीती विभावरी जागरी, ये आपने सुनी होगी, कविता आती है, बहुत अच्छी कविता है। ये किसकी कविता है आपको कमेंट करके बताना है।
किस क्रमांक का शब्द सर्प का पर्यायवाची नहीं है? तो कौन सा है जो सर्प का पर्यायवाची शब्द नहीं है? ब्याल है, पन्नग है, अहे है, कुरंग है। फटाफट से इसका आंसर कमेंट कीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, थर्टी का आंसर कमेंट आपको करना है कि सब सर्प का जो पर्यायवाची शब्द नहीं है उसको बताना है। तो इसका जो कुरंग है ना, कुरंग, कुरंग आपका सब, सब जो पर्यायवाची सर्प का नहीं है, ये आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आता है पुरोहित में उपसर्ग कौन सा है? तो पुरोहित जो है उसमें उपसर्ग आपको बताना है, पुरह है, पुर है, पुरा है या पुरस है। चलिए आंसर कमेंट कीजिए इसका फटाफट से। देखिए मैं आपको ये बोलता हूँ कि आप आंसर कमेंट कीजिए, कमेंट कीजिए, तो आप आंसर कमेंट किया करें क्योंकि उससे आपका ही फ़ायदा होने वाला है। आप एकदम निश्चिंत हो जाएंगे कि हाँ हमें इसका आंसर याद है और आपको आंसर कमेंट करना है। तो पुरोहित में कौन सा उपसर्ग है, राइट आंसर आपको बताना है। तो पुरोहित में पुरह है, पुरह धन हित, पुरह धन हित बराबर पुरोहित आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन एक एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। अवनत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? अवनत जो प्रयुक्त उपसर्ग है, उपसर्ग कहाँ लगता है दोस्तों? आगे लगता है। प्रत्यय कहाँ लगता है? पीछे लगता है। शब्द में उपसर्ग आगे फिर और प्रत्यय पीछे, इन दोनों के लगने के बाद भी उसका जो शब्द का जो अर्थ होता है वह बहुत ही अच्छी तरह बनता है। ये बनना चाहिए, बिना अर्थ का जो उपसर्ग प्रत्यय नहीं लगाया जाता है, ये आपको याद रखना है। तो अवनत शब्द का जो प्रयुक्त उपसर्ग है, नत है, अब है, अवन है या अ है। फटाफट से इसका आंसर बताएंगे दोस्तों, क्या इसका आंसर हो जाएगा? अवनत जब शब्द का जो उपसर्ग है वह क्या हो जाएगा? अब, अब हो जाएगा, प्लस का नत हो जाएगा, तो नहीं अवनत हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन दूसरा हो जाएगा थर्टी टू नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आता है सावधानी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? तो आनी है, ई है, धानी है या ई है। फटाफट से तो सावधानी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय की बात की गई है, तो प्रत्यय कहाँ लगता है दोस्तों? यानी शब्द के पीछे लगेगा प्रत्यय, और प्रत्यय शब्द के कहाँ क्या है? तो सावधानी है। तो सावधानी में कौन सा प्रत्यय लगेगा? आनी, ई, धानी या ई। फटाफट से इसका आंसर बताएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर ई लगेगा। क्या लगेगा? ई, ई बड़ी वाली ई, ये लग जाएगा यहाँ पर। तो सावधानी प्रयुक्त में क्योंकि सावधान लगा दिया, सावधान के बाद में ई लगाएंगे तो सावधानी हो जाएगा। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन दूसरा हो जाएगा थर्टी थ्री क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन आता है आपका, लग चुका है क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन पढ़कर एक बार के निम्न इनमें से कौन सा भाववाचक संज्ञा है? भाववाचक संज्ञा आपको बतानी है। तो श्याम है, पानी है, नदी है और बचपन है। करेक्ट आंसर आप बताइए कौन सा हो जाएगा। भाववाचक संज्ञा है तो बताइए कौन सा करेक्ट आंसर है जो भाववाचक संज्ञा है। श्याम है, पानी है, नदी है या बचपन है। तो फटाफट से इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा बचपन। बचपन जो होता है आपकी भाववाचक संज्ञा होती है। क्या होती है? भाववाचक संज्ञा। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन चार चौंतीसवें क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है शिव का विशेषण है, तो शिव का क्या विशेषण है बताना है। शिवेश, शैल, शैव, शंकर। विशेषण क्या है शिव का? जल्दी से आप आंसर बताएंगे थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का कि विशेषण जो है शिव का वह कौन सा है। जो विशेषण है शिव का वह कौन सा है?
तो शिव का जो विशेषण होता है वह शैव होता है। क्या होता है दोस्तों? शैव होता है, न शिवेश होता है, न शैल होता है, न शंकर। शंकर की अगर बात की जाए यहाँ पर तो शिव जी का जो दूसरा नाम से भी शंकर के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन यहाँ पर जो विशेषण की अगर बात की गई है तो शैव होगा। ऐसे ही विष्णु का क्या होगा कि वैष्णव होगा। ये आपको याद रखने होते हैं दोस्तों, ये बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं और क्वेश्चन को एक बार अगर आपने रिपीट कर लिया है तो समझ लीजिए क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा। यहाँ बात करने वाले हैं भूतकाल के कितने भेद हैं, तो भूतकाल में तीन हैं, चार हैं, पाँच हैं, छः हैं। कितने भेद होते हैं भूतकाल में? फटाफट से आंसर बताएंगे। भूतकाल यानी इंग्लिश में अगर बात की जाए तो ये पास्ट की बात की जा रही है। पास्ट में कितने भेद होते हैं, जो आपका समय निकल चुका है उसकी बात की जा रही है, उसमें कितने भेद होते हैं आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसमें छः भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? छः भेद होते हैं। छः प्रकार के पास्ट होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? छः प्रकार के पास्ट होते हैं, यानी छः प्रकार के भूतकाल होते हैं। ये आपको याद रखना है। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पे। इनमें से अपादान कारक की विभक्ति क्या है? जो अपादान कारक की विभक्ति है वह क्या है? तो अपादान, अपादान आपको पता है कि एक बार ईंट गिरी थी छत से, एक बार पत्ता गिरा था पेड़ से, एक बार लड़की गिरी थी छत से। तो क्या है ये अपादान का? तो आपको वही बताना है। अपादान ने है, से है, के लिए है, को है। तो क्या है? पेड़ से पत्ता गिरता है। फटाफट से इसका आंसर बताइए, क्या आंसर इसका हो जाएगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है से, अलग होने के संबंध में होता है ये। अपादान से अलग, अलग हो रहा है तो पेड़ से पत्ता गिरता है। कर्ता ने कर्म को कर्ण से, कर्ण से, यहाँ से अलग होने के संबंध में लगा है दोस्तों। अलग होने, अलग होने के सम, अलग होने के भाव में इसको लगाया जाता है। कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान को के लिए अपादान से अलग होने के संबंध में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। कर्ता ने, यहाँ पे कर्ता कारक हो जाएगा, कर्ता यहाँ पर हो जाएगा अपादान, यहाँ पर कर, अपादान से अलग कर्ता ने संप्रदान यहाँ हो जाएगा, संप्रदान को के लिए होता है ना संप्रदान, यहाँ पर हो जाएगा। और को है कर्म को हो जाएगा, यहाँ पर कर्म हो जाएगा। ये आपको याद रखना है दोस्तों। यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आता है यथार्थ में कौन सी संधि है? यथार्थ में क्या है, कौन सी संधि है? तो दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि और इनमें से कोई नहीं है। तो करेक्ट आंसर आपको बताना है दोस्तों। यथार्थ जो है उसमें कौन सी संधि हो जाएगी? करेक्ट आंसर फटाफट से कमेंट करेंगे दोस्तों। इसका राइट आंसर आपको बताना है। दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि और इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों दीर्घ संधि हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दीर्घ संधि। यथार्थ में कौन सी संधि है? तो दीर्घ संधि हो जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। जो तत्सम शब्द का आपको चयन करना है, आंसू है, हाथी है, वर्षा है, बारात है। फटाफट आंसर कमेंट कीजिए। तत्सम शब्द बोले तो थोड़ा सा हिंदी मिक्स शब्द, थोड़ा सा संस्कृत मिक्स शब्द, और अगर तद्भव की बात करते हैं तो ब्रजभाषा के शब्द ज़्यादातर तद्भव में लिए जाते हैं। यहाँ पर बताएंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों।
आंसू हो जाएगा, हाथी हो जाएगा, वर्षा हो जाएगा, बारात हो जाएगा। तो इसका जो देखो आंसू है सामान्य भाषा है, हाथी सामान्य भाषा है, बारात सामान्य भाषा है, यहाँ वर्षा एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। बरसात लिखा होता तो वो भी तद्भव शब्द होता, वर्षा लिखा है इसलिए यह तत्सम शब्द है। करेक्ट आंसर आपका थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आता है फोर्टी, मतैक्य में कौन सी संधि है? मतैक्य जो होता है उसमें संधि पूछी है तो गुण है, वृद्धि है, दीर्घ है, व्यंजन है। फटाफट से आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों। जो मतैक्य है उसमें कौन सी संधि है? गुण संधि है, वृद्धि संधि है, दीर्घ संधि है या व्यंजन संधि है? जल्दी से इसका आंसर बताएंगे दोस्तों। तो इसमें वृद्धि संधि हो जाएगी। क्या हो जाएगी? वृद्धि संधि। मतैक्य जो शब्द बना है वह किस संधि से बना है? तो वृद्धि संधि से बना है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है आंख की किरकिरी होना शब्द का अर्थ है। जो आंख की किरकिरी होना शब्द का अर्थ है अप्रिय लगना, धोखा देना, कष्टदायक होना, बहुत प्रिय होना। जल्दी से इसका आंसर बताएंगे दोस्तों, क्या हो जाएगा? आंख की किरकिरी जो मुहावरा है दोस्तों, आंख की किरकिरी होना मुहावरे का जो अर्थ है वह क्या है? तो आप बताएंगे तो कष्टदायक होना, यानी कष्टदायक होना यानी आंख की किरकिरी होना। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन तीसरा। धोखा देना नहीं होगा, प्रिय लगना नहीं होगा, बहुत प्रिय होना नहीं होगा। क्या हो जाएगा आंसर? कष्टदायक होना हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आता है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से मौखिक अभिव्यक्ति का रूप है। तो कौन सा मौखिक अभिव्यक्ति का रूप है? आंसू भाषण, शुद्ध वर्तनी, सुलेख और श्रुतलेख। फटाफट आंसर कमेंट करेंगे। सुलेख आपका गलत गलत हो जाएगा, श्रुतलेख आपका गलत हो जाएगा, शुद्ध वर्तनी आपका और आशु भाषण। फटाफट से इन दोनों में से आंसर बताएंगे दोस्तों, क्या इसका आंसर हो जाएगा? तो इसका शुद्ध वर्तनी भी गलत हो जाएगा, शुद्ध वर्तनी और यहाँ आशु भाषण राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन एक एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। मौखिक अभिव्यक्ति का रूप कौन सा है? तो आशु भाषण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आता है हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं? आपको बताना है। पंद्रह, अठारह, पच्चीस, बाईस। जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए दोस्तों। जो हिंदी भाषा की जो बोलियां हैं वह कितनी हैं? पंद्रह हैं, अठारह हैं या पच्चीस हैं या बाईस हैं? फटाफट आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों। तो इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा अठारह। हिंदी भाषा की जो बोलियां हैं वह कितनी हैं? अठारह बोलियां हैं। राइट आंसर ऑप्शन दूसरा हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है भारतेंदु युग में भारतेंदु युग में निकलने वाली पत्रिका युग्म है। कौन सी पत्रिका युग्म है बताइए आप, जो भारतेंदु युग में निकली थी? कल्पना, ज्ञानोदय, सरस्वती माधुरी, नवनीत कादम्बिनी, कवि वचन सुधा और हिंदी प्रदीप। राइट आंसर इसका बताएंगे दोस्तों क्या हो जाएगा? कौन सी जो पत्रिका थी वह भारतेंदु युग में निकली थी? जो भारतेंदु युग में निकलने वाली पत्रिका है, कल्पना ज्ञानोदय थी, सरस्वती माधुरी थी, नवनीत कादम्बिनी थी या कवि वचन सुधा और प्रदीप थी? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा। कवि वचन सुधा और प्रदीप आपकी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये दोनों जो निकली थी वह कब निकली थी? तो भारतेंदु युग में निकली थी, ये आपको याद रखना है। भारतेंदु युग के जो आपके लेखक हैं वह कौन है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं, ये आपको भी याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तद्भव पत्रिका का संपादन तद्भव पत्रिका का संपादक का नाम बताना है आपको। लीलाधर जगूड़ी, विश्वनाथ प्रताप तिवारी, अखिलेश और हरे प्रकाश उपाध्याय। फटाफट इसका आंसर बताएंगे जो तद्भव पत्रिका के संपादक हैं। कौन है तद्भव पत्रिका के संपादक? देखिए ये क्वेश्चन मैंने रिपीट किया है इसलिए कि क्योंकि ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में। यदि आपने पिछले सेशंस को यदि नहीं देखा है तो आप आई बटन पर जाकर के देख लीजिए, प्लेलिस्ट दे रखी है, वहाँ पर जाकर आपको ये सारे सेशन मिल जाएंगे। तो अगर दोस्तों सेशन अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें। और यहाँ पर तद्भव पत्रिका के संपादक की बात की गई है तो लाल लीलागढ़ी लीलाधर जगूड़ी है, विश्वनाथ तिवारी हैं, अखिलेश हैं और हरिप्रकाश उपाध्याय हैं। तो करेक्ट आंसर आपका अखिलेश हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तद्भव पत्रिका के जो संपादक हैं कौन है दोस्तों? अखिलेश हैं। करेक्ट आंसर आपका ये हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, बारह वर्ष लो कुकर जीवे और तेरह लो जी एस आर। फटाफट आंसर बताएंगे इसका क्या हो जाएगा। विद्यापति, जगनिक, नरपति नाल, चंद्रबरदाई। करेक्ट आंसर दोस्तों कमेंट कीजिए जल्दी से, क्या हो जाएगा? विद्यापति, जगनिक, नरपति नाल और चंद्रबरदाई। फटाफट से इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों। तो जगनिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जगनिक राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन दूसरा एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने एवं बोलने में किया जाता है? किस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने और बोलने में किया जाता है? ऑप्शन एक है मॉरिशस, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका और पाकिस्तान। देखिए कितनी अच्छी बात है कि किसी दूसरे देश में भी हिंदी भाषा को लिखने और बोलने के लिए प्रयोग किया जाता है दोस्तों। किसके लिए प्रयोग किया जाता है? लिखने और बोलने के लिए। आपको इस पर गर्व होना चाहिए क्योंकि हमारे देश की जो भाषा है वह हिंदी भाषा है। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर की बात करते हैं दोस्तों, जो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा तो कौन सा करेक्ट आंसर दोस्तों इसका हो जाएगा? मॉरिशस, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका या पाकिस्तान। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मॉरिशस हो जाएगा। मॉरिशस की जो भाषा है वह हिंदी है, लिखने बोलने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों। क्या किया जाता है? प्रयोग। मॉरिशस में हमारी हिंदी भाषा को लिखने और बोलने का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, सूरसागर किस भाषा की रचना है? बताइए फटाफट। सूरसागर जो है किस भाषा की? अवधी भाषा, बुंदेली, ब्रज और छत्तीसगढ़ी। आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों इसका क्या हो जाएगा? सुरसागर है वो किस भाषा की रचना है? अवधी, बुंदेली, ब्रज भाषा और छत्तीसगढ़ी है। फटाफट इसका आंसर कमेंट करेंगे दोस्तों, क्या इसका आंसर हो जाएगा? सुरसागर, सुरसागर किसके द्वारा लिखी गई है? सुरसागर, सुरसारावली और साहित्य लहरी है जो तीन रचनाएं हैं किसके द्वारा लिखी गई हैं? तो सूरदास जी के द्वारा लिखी गई हैं, ये आपको याद रखना है। तो ये सुरसागर जो है ब्रज भाषा की रचना है। किस भाषा की रचना है? ब्रज भाषा की। ऑप्शन तीसरा जो होगा एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। जो सुरसागर है वह ब्रज भाषा की रचना है। चलते हैं सेशन के सेकंड लास्ट क्वेश्चन पर। वीरों का कैसा हो बसंत कविता किसने लिखी है? फटाफट बताएंगे। सुभद्रा कुमारी चौहान, माखनलाल चतुर्वेदी, रामधारी सिंह दिनकर, सुभद्रा कुमारी चौहान। यहाँ सुमित्रा कुमारी चौहान है, यहाँ सुभद्रा कुमारी चौहान है। इन दोनों में से करेक्ट आंसर आप बताएंगे क्या हो जाएगा। बाकी के आपके आंसर हैं कि नहीं है, फटाफट से आंसर कमेंट कीजिए। ये आपका आंसर नहीं है, ये भी आपका आंसर नहीं है, दोनों में से कौन सा हो जाएगा? सुभद्रा है कि सुमित्रा है? तो राइट आंसर आपका चौथा ऑप्शन हो जाएगा। क्यों हो जाएगा कि उसमें सुभद्रा कुमारी चौहान है और सुमित्रा कुमारी चौहान आज तक कोई भी नहीं है, ये आपको याद रखना है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन चौथा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है लास्ट, निम्नलिखित में से कौन सी व्याकरण वर्तनी की व्याकरण वर्तनी, व्याकरण और वर्तनी से शुद्ध भाषा कहलाती है, जो कौन सी है? मानक भाषा, साहित्य भाषा, प्रांजल भाषा, व्याकरणिक भाषा। चलिए इसका आंसर कमेंट कीजिए दोस्तों फटाफट से। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर, ये सेशन कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हैं। यदि क्वेश्चन कोई भी ऐसा है जिसका आंसर आपको अलग लगता है और मैंने आंसर कुछ अलग बताया है तो आप उसको कमेंट कर सकते हैं मेरे लिए, क्योंकि उसमें सुधार करके आगे के लिए आपको किया जाएगा। वैसे यहाँ तक की बात है कि इसमें जो भी आंसर्स दिए जाते हैं बहुत ही सोच समझ कर और उनका निरीक्षण करके दिया जाता है, तो ये आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, जो इसमें आंसर दिया गया है वो एकदम से सही है। और आपको बता दिया जाए कि शाम को सात बजे की जो हमारी सीरीज चल रही है जीएस और जीके की, जीएस की और जीके की, उसमें 25 क्वेश्चंस को कवर कराया जाता है और 25 क्वेश्चंस को लेकर उसमें जो भी फैक्ट होते हैं उनको भी कवर किया जाता है दोस्तों। तो उसको देखना ना भूलें, क्योंकि यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वह सीरीज आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगी। दूसरा, इस सेशन का आपका टाइम है दोपहर के एक बजे से यह सेशन स्टार्ट होता है, तो इस सेशन का भी टाइम आप ध्यान रखें। कहीं पर भी अगर आप काम कर रहे हैं तो इस सेशन को ज़रूर देखें, इसके लिए टाइम ज़रूर निकालें। आपकी एक सीट आपकी पक्की हो जाएगी, क्योंकि ये सेशन जो एक हज़ार क्वेश्चन से अतिरिक्त कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में मुश्किल ही आएगा, ये आप ध्यान रखें। तो दोस्तों यहाँ पर इसके करेक्ट आंसर की अगर बात करें तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर है मानक भाषा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मानक भाषा राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी व्याकरण और वर्तनी की तरफ से शुद्ध भाषा है, तो मानक भाषा है। तो दोस्तों ये ट्वेंटी फाइव फिफ्टी क्वेश्चन थे और ये कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों यहाँ पर। तो बाकी आपको सेशन कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो इस सेशन में फ़िलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट डे शाम को दोपहर को एक बजे। तब तक के लिए नमस्कार।